नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में बिहार की दस प्रमुख बड़ी खबरे सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चनल को और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवस्ट करें अंचाया चुनाओं में केंडिडेट के दोस्तों और रिस्तिदारों पर भी होगी आयोग की नजर खर्ज पर नजर रखेंगे ऑब्जरवर कोरोना और वाइरल फ्लू के बाद पटना में इस विमारी ने बढ़ाई विभाग की टेंसन अस्पतालों में अलग OPD बनानी का निर्देश बिहार कॉंग्रेस का ताज किसके सिर कभी भी हो सकती है नए प्रदेश अध्यक्ष की घोसना आगे जानिए कौन से नाम है रेस में सबसे आगे बिहार बोर्ड की लापरवाही बिहार में पंचाया चुनाओ का विगुल बजने के बाद निर्वाचन आयोगद्वारा कई गाइडलाइन्स जारी की जारी है ऐसे तो आमतवर पर प्रत्यासियों के खर्च पर नजर रखनी की कोई मुकमल विवस्ता नहीं रही है लेकिन इस बार राज निर्वाचन आयोग ने आपजरवरों को यहाँ टास्क सौप दिया है मिली जानकारी के अनुसार इस बार पंचायर चुनाव में तैनात किये जाने वाले आपजरवर प्रत्यासियों के मित्रों एवंग संबंदियों के साथ उनके समर्थकों द्वारा किये जा रहे खर्च पर पैनी नजर रखेंगे अबजरवरों को अगर लगता है कि किसी प्रत्यासि के दोस्त, मेत्र या रिस्तिदार चुनाव में पानी की तरह पैसा बहा रहे हैं तो वो इसकी रिपोर्ट आयोग को भेजी जाएगी तादे की चुनाव के मद्दे नजर तैनात किये जाने वाले अबजरवरों का टाक्स आयोग ने निर्धालित कर दिया है इसके तहट अबजरवर मद्दान दल के कर्मियों की ट्रेनिंग, बैलेट, बॉक्स, इवियम एवंग मद्दान समागरी की विवस्ता पर नजर रखेंगे इसके साथ ही अगयाद सराब के बिक्री एवंग अन्य सम्मंदित मामलों की भी समिक्चा कर सकेंगे बिहार में वार्यल फ्लू के साथ साथ अब आई फ्लू का भी हमला सुरू हो गया है तीन दिन से लगाताल पटना के IJIMS वप्यम्सियच के नेत्र रोग विभाग में मरीजों की तीजी से आना सुरू हो गया है इसमें सबसे अधिक युवावर्ग के लोग सामिल है वहीं मरीजों की संक्रमन न फैले इसके लिए ऐसे मरीजों के लिए अलग से OPD की वरस्ता करने के निर्देश जारी किये गया है IJIMS के नेत्र रोग विभाग ध्यक्ष डॉक्टर विभूती प्रसन्व सिन्हा ने बताया है कि इस समय आई फ्लू के मरीजों की संख्या में तीजी से इजाफा हो रहा है मरीजों को परिवार के बीच सतरकता बरतने के भी सुझाव दिये गया है गुरुवार, सुकुरुवार वस्तनिवार को डेड़ दरजन से ज्यादा मरीज OPD में इलाज को पहुँचे वहें नेत्र रोग विसेसग डॉक्टर सुनिल कुमार सीग ने बताया कि यहाँ इंफेक्शन पैदा करने वाले वाइरस के कारण होता है यहाँ वाइरस बहुत तेजी से आँखों में फैलने लगता है बिहार कॉंग्रेस पार्टी में फिर बदल का काउंटडाउन सुरू हो चुका है बताया जा रहा है कि पार्टी आलाकमान राज में नए प्रदेश अध्यक्ष का एलाम किसी भी वक्त कर सकती है बिहार में कॉंग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन जा का कारिकाल अगले मां खत्म होने जा रहा है नए कॉंग्रेस अध्यक्ष पद की रेस में अनिल सर्मा और विधायक राजेस राम का नाम सबसे आगे है सुत्रों से मिली जानकारी की अनुसार जारकंड के बाद अब बिहार में भी कॉंग्रेस के नए अध्यक्ष बनाय जाने की कवायद सुरू हो गई है बता जा रहा कि आलाकमान ने पिछले दिनों प्रदेश प्रभारी भक्त चरंदास से नाम भी मांगे है माना जा रहा कि नामों का एलान कभे भी पाटी की ओर से की जा सकती है कॉंग्रेस सुत्रों की मानितु कटुंबा से विधायक राजेस राम का नाम प्रदेश अध्यक्ष पद की रेस में सबसे आगे है दरसल प्रदेश प्रभारी भक्त चरंदास ने हाई कमान से सेपारिस की है कि प्रदेश में किसी दलित चहरे का अध्यक्ष बनाय जाए वहीं असोक राम भी अध्यक्ष बनने की रेस में सामिल है इसके अलावा अनिल सर्मा का नाम भी सबसे तेजी से चल रहा है हालाकि अंतिम फाइनल आलाकमान को करना है बिहार विद्दाले परिच्छा समिती की लापरवाही के कारण प्रकण छेत्र के उची विद्दाले सिम्री उची विद्दाले परस्वनी मुर्टली आचक सहीत कई उची विद्दालेों से ग्रेस अंक के आधार पर मैट्रिक पास चात्रों का रिजल्ट फेल आने से चात्रों में निरासा दिख रही है विद्दितों के वर्ष 2021 में आयोजित मैट्रिक परिच्छा के घोसित परिनाम के बाद दो बिशयों में फेल हुए चात्रों को ग्रेस माक्स देकर पास कर दिया गया था रिजल्ट भी वेवसाइट पर प्रकासित कर दिया गया था लेकिन अंक पत्र वा टियार में फेल रहने के कारण आगे की पढ़ाई बाधित हो रही है ग्रेस अंक के आधार पर सफल चात्रों ने इंटर्मेडियेट में एडमेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन भी किया वालेज या प्लस टू के विद्दालाई की निर्धारित कट आफ मार्क्स के आधार पर चात्रों का एडमेशन के लिए प्रतम मेगा सुची में नाम भी आ गया लेकिन जब विद्दालाई परिक्षा समीती द्वारा विद्दालाई को टियार एवंग अंक पत्र भेजा गया तो उसमें ग्रेस मार्क्स के आधार पर पास किये गए चात्रों को फेल दिखाया गया है जिसके कारण छात्रों का इंटरमेडियेट में एडमिसन मुश्किल हो गया है विज अंक के आधार पर पास हुए छात्र छात्राओं ने काया है कि इंटर में एडमिसन के लिए हम लोगों का नाम चैन सुची में है लेकिन रिजल्ट फेल रहने से एडमिसन नहीं हो रहा है। की सुईधा दी गई है। नमांकन पत्र दाकिल करने के बाद प्रत्तासियों को इसके लिए आविस्तक है कि वह भौतिक रूप से निर्वासी पताधिकारी के पास उफस्दित होकर ओनलाइन किये गए नमांकन पत्र की प्रती और नाजरी रसीद की प्रती जमा कराना होगा। पत्ना एरपोर्ट के रनवे के आसपास पक्चियों का जमावडा बढ़ गया है जिसका परिनाम सुक्रुवार को बर्ड हीट के रूप में देखने को मिला। ऐसा नहीं है कि पत्ना एरपोर्ट से उडान भरते या उतरते विमान से। पहली बार कोई पक्ची टकराया है। इससे पहले भी बर्ड हीट के मामले हुए हैं और उसके बाद उसको रोकने के लिए एरपोर्ट प्रबंधन समीती द्वारा कई निर्ने भी लिये गया है। इनमें एरपोर्ट परिसर में खुले में कुड़ा को नहीं रखना और आसपास इस्तित मोहलों में खुले में पर अमल नहीं हुआ है लिहाजा आज भी बर्ड हीट जारी है यह तो सुकद सयोग है कि अब तक ऐसी टकर की कारण कोई बड़ी दुरगटना नहीं हुई है और बर्ड हीट गरस्त विमान को पाइलट सुरक्चित उतारने में सफल रहा हैं अन्य था कभी भी बड़ी दुर करम का आयोजन किया गया इस मौके पर चलंत दस्ता सिपाही के 34 सिपाही को सीला कुमारी के हातों नियुक्ति पत्र दिया गया बाकी के चैनित सिपाही को एक सितंबर को जीलों में नियुक्ति पत्र दिया जाएगा मंत्री सीला कुमारी ने सभी नव नियुक चलंत दस्ता सिपाहियों को बधाई दी और उनके उज्वल भविस्ट की कामना की उन्होंने काया कि अपने तायत्वों का इमांदारी पुरुवक निर्वहन करे परिवहन विभाग के अंतरगत चलंत दस्ता सिपाही के 496 रिक्त प परिवहन सचीव संजै कुमार अगरवाल ने बताया कि मोटरवाहन से सम्मंदित नियमों अधिनियमों को अनुपालन सुनिश्चित कराने ओवर्लोडिंग पर प्रभावी धंग से नियंत्रन करने तता प्रवर्तन तंत्र को प्रभावी बनाया जाने के उद्देश से चलं पंचायत चुनाओ का बिगुल बजते ही प्रसासन ने तैयारियां सुरू कर दी है पटना स्सपी उपेंद्र कुमार सर्मा ने अधिकारियों के साथ बैठा कर वोटिंग के 24 गंटे पहले हर पंचायत से उपद्रवियों पर नकेल कसने का निर्देश दिया है स्सपी ने वोटिंग के 24 गंटे पहले हर पंचायत से दस उपद्रवियों को उठाने का निर्देश दिया है स्सपी उपेंद्र कुमार सर्मा ने सभी CTSP, DSP और थानेदारों को आदेश दिया है कि चुनाओ को प्रभावित करने वाले लोगों की लिस्ट बनाए हर एक पंचायत से 15-15 लोगों में से 5-5 लाग का बाउंड लिखाना है बाउंड में उन्हें यहा लिखाना होगा कि चुनाओ को वहा किसी तरह से प्रभावित नहीं करेंगे चुनाओ के दोरान किसी से मारपीट या किसी तरह की वारदात नहीं करेंगे अगर वे इस बाउंड के खिलाप जाएंगे तो उन्हें 5 लाग रुपए जमा करना होगा और उन पर सर्टिपिकेट का मुकदमा दर्ज किया जाएगा के साथ ही चुनाओ से पहले हर एक पंचायत से 10-10 ऐसे उपद्रवियों को उठाना है जो चुनाओ में गोलिबारी मारपीट लाठी डंडे का प्रयोग कर सकते हैं और प्रत्यासी को धमकी भी दे सकते हैं इहार सरकार अब अधिकारियों और कर्मचारियों पर सकत रूक अक्तियार करने वाली है सरकार के नियमानुसार समुह गह के कर्मियों और अधिकारियों को हर साल अपनी चल और अचल संपत्ति का ब्योरा देना अनिवार्ज होता है हर साल फरवरी महने तक सरकारी कर्मी इसे अपने विवाग में जमा करवा देते हैं लेकिन कई कर्मी ऐसे भी हैं जो समय पर अपनी संपत्ती का विवरा देना उचित नहीं समझते हैं ऐसे कर्मियों पर अब सरकार सक्त हो गई है तो इस समय में संपत्तिक और ब्योरा नहीं सौपने पर कड़ी कारवाई होगी पहले तो उनका वेतन रुका जाएगा और फिर से ब्योरा नहीं सौपा गया तो इसे गंबीर कदाचार मानते हुए उनके खिलाप विभागिय कारवाई की जाएगी सामान प्रसासन विभाग ने इस संबन में सभी विभागों के अपर मुख्य सचीव प्रधान मुख्य सचीव और विभाग द्यक्ष के साथ प्रमंडलिया आयुक्त और जिलाप अधिकारी को पत्र भेजा है इस पत्र में इस बात की चर्चा है कि हर साल 28-29 फरवड़ी तक समो को और ग़के सभी अधिकारियों और करमचारियों को चल समपत्ती का विवरन सरकार द्वारा तै किया गया है लेकिन ऐसा देखा जा रहा है कि कुछ अधिकारी और करमचारी द्वारा यह समर्पित नहीं किया जाता है, या फिर निर्धारित अवधी के बाद संपत्ती का ब्योरा कई करमचारी और अधिकारी नहीं देते हैं, इसे गंबिर कदाचार मामला मानते हुए, कई ऐसे सरकारी क कर्मचारियों के खिलाब कारवाई की जाए। नियुक्ति को लेकर सिक्षा विभाग ने सुक्रवार को अधिसूचना जारी की है। यथा जिला अनुकंपा समिती द्वारा 1 जुलाई 2006 के पुर्व वर्ग 3 अथवा 4 के पद पर अनुकंपा नियुक्ति के लिए अनुसंग्सा की गई हो। उन अस्रितों की वर्ग 3 अथवा 4 के नियुक्ति के लिए अनुसंग्सा के आधार पर जिन अस्रितों की 1 जुलाई 2006 के बाद जिला अथवा प्रमंडलिय संबर के सायक शिक्षक के पद पर नियुक्ति की गई हो। उनकी वर्ग 3 अवं 4 के विरुद नियुक्ति की जाए। तो आज के सुर्कियों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारी चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और इससेदारों में सेर जरूर करें धन्यवाद।